पॉइंटर जीएस की तरफ से नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज का जो हमारा ट्रिक है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में लगभग परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न ज़रूर पूछ लेते हैं। तो हमारी जो ट्रिक है वो है पंचायती राज से संबंधित प्रमुख समितियाँ कौन-कौन सी है। दोस्तों, यहाँ से जो है प्रश्न पूछने का जो है आयोग के तीन चार तरीके से यहाँ से प्रश्न पूछ लेते हैं। या तो आपको पंचायती राज से संबंधित जो प्रमुख समितियां हैं उनका क्रम पूछ लेते हैं, या ये पूछ लेते हैं कि इनमें से कौन सी समिति जो है पंचायती राज से संबंधित नहीं है। तो आइए हम लोग जो है अपनी ट्रिक देख लेते हैं। दोस्तों, अगर आप ये ट्रिक याद कर लेते हैं तो यहाँ से बनने वाले कोई भी प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे। तो हमारी ट्रिक है बाला शोक के साथ जीवी और एल एम ने पी के देखी। फिर से देखिए, बाला शोक के साथ जीवी और एल एम ने पी के देखी। तो बाला से देख लेते हैं हमारा क्या होगा। बाला से आपका हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति। ये पंचायती राज से संबंधित सबसे पहली समिति बनी थी कब? वर्ष 1956 में। और ये भी याद रखिएगा कि बलवंत राय मेहता समिति जो थी वो त्रिस्तरीय थी। ये भी प्रश्न पूछ लेते हैं कि बलवंत राय मेहता से संबंधित जो पंचायती राज समिति बनी थी वो किस प्रकार की थी, तो ये त्रिस्तरीय थी। फिर शोक से हो जाएगा आपका अशोक मेहता समिति, ये 1977 में आई थी और इन्होंने पंचायती राज से संबंधित द्विस्तरीय समिति बनाने पर जोर दिया था। जीवी, जीवी से आपका हो जाएगा जी वी के राव समिति, ये 1985 में आई थी। जीवी के राय, जी वी के राव से संबंधित आप एक जो स्टेटमेंट सुन लीजिए, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। कमजोर पंचायती राज संस्था को बिना जड़ की घास जो है जी वी के राव ने कहा था। बिना जड़ की घास जो है जी वी के राव ने कमजोर पंचायती संस्था को कहा था। एल एम से आपका हो जाएगा एल एम सिंघवी समिति, ये 1986 में आई थी। फिर आपका हो जाएगा पी के यानी कि पी के थुंगन समिति, ये 1988 में आई थी। दोस्तों, फिर से आप देख लीजिए पंचायती राज से संबंधित समितियों के ट्रिक। बाला शोक के साथ जीवी और एल एम ने पी के देखी। बाला से बलवंत राय मेहता समिति 1956 में आई थी, ये त्रिस्तरीय समिति थी। शोक अशोक मेहता समिति 1977, 1977 और इन्होंने द्विस्तरीय समिति पर जोर दिया था। जीवी, जीवी के राव समिति 1985, एल एम, एल एम सिंघवी समिति 1986, पी के, पी के थुंगन समिति 1988। दोस्तों, ये था आज का हमारा ट्रिक। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।